हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्थ का सब्जेक्ट जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है केमिस्ट्री। और केमिस्ट्री में जो हम आज टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जो चैप्टर हमारा चल रहा है विलयन, विलयन के आठ लेक्चर हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यदि आपने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से वो लेक्चर देख सकते हैं। और विलयन चैप्टर में, Solution चैप्टर में जो आज का हमारा टॉपिक है वो है अणुसंख्य गुणधर्म, colligative property. Colligative property, अणुसंख्य गुणधर्म, जिसके बारे में थोड़ा बहुत अपने पिछले वीडियो में भी पढ़ा, लेकिन आज हम पहला अणुसंख्य गुणधर्म जो है वो क्लियर कर लेंगे सारा। स्टूडेंट्स, टॉपिक डिस्कस करने से पहले सब्सक्राइब कर दें हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी ऑन कर दें। और आप क्लास ट्वेल्थ के जो चैप्टर हैं उनके वीडियोस जो हैं वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, जिसमें आपको रासायनिक बलगतिकी, उपसहसूचक यौगिक, वैद्युत रसायन, एल्डिहाइड कीटोन, ठोस अवस्था, ये चैप्टर जो है मेरे द्वारा अपलोड कर दिए गए हैं। और विलयन चैप्टर जो है वो ऑलमोस्ट दो या तीन लेक्चर में हमारा कंप्लीट होने वाला है। तो इसके अलावा जो आपके रिमेनिंग चैप्टर हैं वो भी सब टाइम टू टाइम मेरे द्वारा अपलोड किए जाते रहेंगे। तो सब्सक्राइब कर दें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्लेलिस्ट में जाकर आप अपने विषय के लेक्चर देख सकते हैं, सब्जेक्ट के लेक्चर देख सकते हैं। तो colligative प्रॉपर्टी, अणुसंख्य गुणधर्म, जिसके बारे में हमने पिछले वीडियो में पढ़ा कि अणुसंख्य गुणधर्म क्या होते हैं, जो विलयन में उपस्थित विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं। विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं, विलेय की प्रकृति पर निर्भर नहीं करते कि उसकी प्रकृति कैसी है, रंग कैसा है, उस पर कुछ भी डिपेंड नहीं करेगा, सिर्फ और सिर्फ विलेय के कणों की संख्या पर डिपेंड करेंगे। जैसे समान मात्रा में लिए गए जल में एक मोल NaCl घोला गया और एक मोल कॉपर सल्फेट घोला गया, एक मोल NaCl घोला गया और एक मोल कॉपर सल्फेट घोला गया, तो NaCl तो टूटेगा किसमें, Na plus और Cl minus में। CuSO4 टूटेगा किसमें? Cu plus two और SO4 minus two में। तो इसमें देखें हम तो एक NaCl एक Cl minus, यानी दो कण बन गए। इसमें भी देखें तो एक Cu plus two एक SO4 minus two, यानी दो कण बन गए। तो दोनों में कण बराबर है विलेय के, अतः विलेय के कणों की संख्या बराबर है तो इनके अणुसंख्य गुणधर्मों के मान भी बराबर होंगे, colligative properties की वैल्यू भी इक्वल होगी। ऐसे ही मान लो मैं एक मोल KCl और एक मोल MgCl2 घोलता तो KCl टूटता किसमें? K plus और Cl minus में। और MgCl2 टूटता किसमें? Mg plus two और दो Cl है, देखो Cl2 है तो दो Cl है, दो Cl minus में। आप यहीं से देख लें K कितने हैं एक, Cl कितने हैं एक, तो ये दो बने, एक K एक Cl। यहाँ से देखेंगे तो Mg कितने हैं एक, Cl कितने हैं दो, तो ये तीन बनेंगे, Mg एक और Cl दो। तो यहाँ तो दो कण बने और यहाँ तीन कण बने। तो जिसमें कणों की संख्या ज़्यादा है उनके अणुसंख्य गुणधर्म भी ज़्यादा होंगे। तो अणुसंख्य गुणधर्म विलयन के वे गुणधर्म हैं जो विलेय के कणों की संख्या पर डिपेंड करते हैं। अणुसंख्य गुणधर्म चार प्रकार के होते हैं। एक वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, दूसरा क्वथनांक उन्नयन, तीसरा हिमांक अवनमन और चौथा परासरण दाब। परासरण दाब, वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन यानी relative lowering in vapour pressure, क्वथनांक उन्नयन यानी एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट, हिमांक अवनमन यानी डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, परासरण दाब यानी ऑस्मोटिक प्रेशर। जिसमें से आज हम पहला अणुसंख्य गुणधर्म वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन डिस्कस करने वाले हैं। कल के वीडियो में ये दोनों कर देंगे, क्वथनांक और हिमांक, और फिर नेक्स्ट वीडियो में परासरण दाब को कंप्लीट कर देंगे, तो यूनिट आपकी ये कंप्लीट हो जाएगी 2021 के सिलेबस के अकॉर्डिंग। 2021 की परीक्षा जो है उसमें यहाँ तक ही आपका ये चैप्टर इंक्लूड है। इसके बाद का जो टॉपिक है असामान्य अणुभार, वो टॉपिक जो है आपके सिलेबस से हटा दिया गया है। तो अब हमारा टॉपिक रहेगा वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन।
जिसके बारे में हम पिछले वीडियो में भी थोड़ा बहुत पढ़ चुके हैं। राउले का नियम हमने पढ़ा था, वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, relative lowering in vapour pressure, ये हमारा आज का टॉपिक है। पहले तो ये देख लें इनकी डेफिनेशंस क्या हैं, इन सब की डेफिनेशंस हम क्लियर कर लें। तो सबसे पहली बात कि ये जो विलयन आप डिस्कस कर रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं, वो सारे विलयन ठोस द्रव विलयन से संबंधित हैं। ठोस द्रव विलयन, ये जो टॉपिक है सारा ठोस द्रव विलयन से जुड़ा हुआ है। ठोस द्रव विलयन क्या होगा, जिसमें विलेय ठोस है और विलायक द्रव है, विलायक द्रव है। अवनमन क्या होता है, कमी, अवनमन यानी कमी। तो जब द्रव विलायक में ठोस विलेय मिलाया जाता है, जब द्रव विलायक में ठोस विलेय मिलाया जाता है तो विलयन का वाष्प दाब, विलयन का वाष्प दाब शुद्ध विलायक के वाष्प दाब से कम हो जाता है, वाष्प दाब अवनमन हो जाता है, यानी वाष्प दाब में कमी आ जाती है। कब? जब हम द्रव विलायक में ठोस विलेय मिला देते हैं तब। तो जब द्रव विलायक में ठोस विलेय मिलाया जाता है तो विलयन का वाष्प दाब शुद्ध विलायक के वाष्प दाब से कम हो जाता है। वाष्प दाब में आने वाली यह कमी वाष्प दाब अवनमन कहलाती है। यानी वाष्प दाब अवनमन क्या होता है? वाष्प दाब अवनमन बराबर P zero minus P S, जहां पी जीरो क्या है, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब, वो लिखना होता है हमें पी जीरो बराबर शुद्ध विलायक का वाष्प दाब और पी एस क्या है, विलयन का वाष्प दाब। P zero minus P S, जहां पी जीरो है शुद्ध विलायक का वाष्प दाब और पी एस है विलयन का वाष्प दाब। तो वाष्प दाब में कमी आ गई, कितनी आई? मान लो शुद्ध विलायक का वाष्प दाब सौ था, विलयन का वाष्प दाब अस्सी हो गया, शुद्ध विलायक का वाष्प दाब सौ था, विलयन का अस्सी हो गया, तो बीस की कमी आई। तो कैसे निकाला आपने? शुद्ध विलायक वाले में से विलयन को लेस कर लिया, शुद्ध विलायक में से विलयन को लेस कर लिया। भाई शुद्ध विलायक का कितना था सौ, विलयन का कितना हो गया अस्सी, तो कमी कितने की आई? बीस की। कैसे निकाली वो बीस की कमी? शुद्ध विलायक वाले में से विलयन के वाष्प दाब को लेस कर लिया, तो वाष्प दाब अवनमन P zero minus P S solve हो गया हमारे पास। और वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन क्या होता है? वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन, वाष्प दाब अवनमन यानी P zero minus P S और शुद्ध विलायक के वाष्प दाब के अनुपात को P zero minus P S upon P zero, वाष्प दाब अवनमन व शुद्ध विलायक के वाष्प दाब के अनुपात को वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन कहते हैं। तो P zero minus P S upon P zero, P zero minus P S को हम लोग डेल्टा पी भी लिख सकते हैं, तो delta P upon P zero, Delta P upon P zero. तो वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन क्या है? वाष्पदाब अवनमन व शुद्ध विलायक के वाष्पदाब के अनुपात को वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन कहते हैं। अब ठोस द्रव विलयन के लिए हमने राउले का नियम पढ़ा था। वैसे तो ये सारी डेरिवेशन हम पढ़ चुके हैं, थोड़ा बहुत पार्ट इसका बाकी है तो वो डिस्कस कर लेंगे। अभी हम ठोस द्रव विलयन के लिए राउले का नियम, ठोस द्रव विलयन के लिए राउले का नियम क्या पढ़ा था? पी एस यानी विलयन का वाष्प दाब समानुपाती होता है विलायक की मोल भिन्न के, क्योंकि ठोस द्रव विलयन है तो उसमें विलेय की वाष्प तो बननी नहीं है, क्योंकि ठोस की वाष्प नहीं बनती, सिर्फ वाष्प बननी है किसकी? द्रव की, और द्रव क्या है? विलायक है, यानी पूरे विलयन में जो वाष्प बनेगी वो विलायक की बनेगी, यानी पूरे विलयन का वाष्प दाब विलायक की मोल भिन्न पर ही डिपेंड करेगा। तो पी एस समानुपाती है एक्स विलायक के। अब समानुपाती का निशान हटाते हैं तो नियतांक लगाते हैं, और यहाँ नियतांक लगा था क्या? पी जीरो, तो क्या बन गया था? पी एस बराबर पी जीरो एक्स विलायक, पी एस बराबर पी जीरो एक्स विलायक। यह डेरिवेशन आप लोग नोट कर लें क्योंकि आपकी बुक में इस तरह से नहीं दी हुई है, थोड़ा टिप लेंथी मेथड दिया हुआ है, तो वो बिल्कुल इजी हो जाएगा आपके लिए। इस तरह से नोट कर लें कि पी एस समानुपाती एक्स विलायक, पी एस बराबर पी जीरो एक्स विलायक, ये ठोस द्रव विलयन राउले का नियम आ गया। अब वाष्पदाब अवनमन क्या था? वाष्पदाब अवनमन क्या है? P zero minus P S. तो वाष्पदाब अवनमन है आपके पास, वाष्पदाब अवनमन बराबर सूत्र क्या है? P zero minus P S, यानी डेल्टा पी बराबर P zero minus P S. P S का मान आप यहां से पुट कर दें तो पी एस का मान क्या है? डेल्टा पी बराबर P zero minus P S का मान रखने पर पी एस का मान है आपके पास पी जीरो एक्स विलायक, पी एस का मान रख दिया, कॉमन क्या आ जाएगा? पी जीरो, तो क्या बन गया? डेल्टा पी बराबर पी जीरो आ गया कॉमन, ये पिछले वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था, पी जीरो आ गया कॉमन, ब्रैकेट में बचा वन माइनस एक्स विलायक, और वन माइनस एक्स विलायक किसके बराबर हो जाएगा? एक्स विलय के, और पी जीरो जो है वो इधर डिवाइड में आ जाएगा, तो ये बन जाएगा delta P upon P zero, यानी वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन बराबर होता है विलेय की मोल भिन्न के, एक्स विलेय, वन माइनस एक्स विलायक एक्स विलेय हो गया, और ये पी जीरो इधर डिवाइड में आ गया, तो डेल्टा अपॉन पी जीरो को, को ही delta P upon P zero को ही हम लोग वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन कहते हैं। तो वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन विलेय की मोल भिन्न के बराबर होता है। अब मोल भिन्न का सूत्र क्या होता है? घटक के मोल बट्टे कुल मोल। मोल भिन्न क्या होता है?
मोल भिन्न का सूत्र होता है घटक के मोल बटे कुल मोल। जैसे मैंने विलेय के मोल भिन्न निकालने हैं तो सूत्र बनेगा विलेय के मोल बटे कुल मोल, विलेय के मोल बटे कुल मोल। और विलेय क्या होता है? जिसकी मात्रा कम होती है। विलेय विलयन का वह घटक होता है जिसकी मात्रा कम होती है। तो विलेय के मोल को मैं मानूंगा स्मॉल एन, विलेय के मोल जो है वो स्मॉल एन मानूंगा, विलायक के मोल कैपिटल एन मानूंगा। जिसकी मात्रा कम है उसको छोटा, जिसकी मात्रा ज़्यादा उसको बड़ा। तो जिसकी मात्रा कम है, जैसे विलेय के मोल मैं मानूंगा स्मॉल एन, क्योंकि विलेय की मात्रा कम होती है, कम वाले को मैं स्मॉल लेटर से लिखूंगा। आपकी बुक में इसको ए माना हुआ है, लेकिन अपने स्मॉल और कैपिटल से लिखेंगे। आपकी बुक कहती है एन ए, एन ए तो लिखा ही नहीं उसने, सीधा ग्राम बटे अणुभार फार्मूला लगाया हुआ है। तो वो थोड़ा फिर मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि वो लेंथी मेथड है, उसको फॉलो नहीं करते हुए आप इसको फॉलो करें, बहुत ईजी रहेगा। विलेय के मोल स्मॉल एन, विलायक के मोल कैपिटल एन। तो हम क्या करेंगे, जिसकी मात्रा कम है उसको छोटे अक्षर से, जिसकी मात्रा ज़्यादा है उसको बड़े अक्षर से लिख देंगे। तो विलेय के मोल बटे कुल मोल, ये सूत्र बनेगा मोल भिन्न। एक्स विलेय क्या है? विलेय के मोल भिन्न। तो विलेय के मोल कितने? स्मॉल एन। कुल मोल कितने? Small N plus capital N. तो अगर मैं विलेय के मोल भिन्न लिखता हूं, यहाँ एक्स विलेय लिखता हूं, तो ये बनेगा विलेय के मोल यानी स्मॉल एन बटे कुल मोल यानी small N plus capital N. तो ये मेरे पास विलेय के मोल भिन्न का सूत्र आ जाएगा एक्स विलेय का। तो एक्स विलेय का मान रखने पर, एक्स विलेय का मान क्या है? मान रख दो एक्स विलेय का, delta P upon P zero equal to विलेय के मोल बटे कुल मोल। क्लियर? विलेय के मोल कितने? स्मॉल एन, कुल मोल कितने? Small N plus capital N. तो वाष्पदाब अवनमन था P zero minus P S, P S का मान यहां से रख दिया हमने, पी एस का मान रखते पी जीरो कॉमन निकल गया, वन माइनस एक्स विलायक एक्स विलेय होता है, और विलेय के मोल भिन्न क्या होते हैं? विलेय के मोल बटे कुल मोल। माना विलयन अत्यंत तनु है, माना विलयन अत्यंत तनु है, जो Solution है बहुत ज़्यादा डाइल्यूट है, बहुत ज़्यादा पतला है, तो वो तनु कैसे होगा? बहुत ज़्यादा तनु कैसे होगा? जब हम उसमें पानी बढ़ाते जाएंगे। मान लो पानी में चीनी मिली हुई है, अब मैं तुम्हारे को कहूँ कि ये विलयन पतला कर दो, तनु कर दो, बहुत ज़्यादा तनु कर दो, तो आप क्या करोगे? बहुत ज़्यादा पतला करने उसमें पानी मिला दोगे। तो यानी जब विलयन अत्यंत तनु होता है तो उसमें विलायक के मोल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, विलायक की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि हम पानी की मात्रा बढ़ा देंगे उसमें, यानी विलायक की मात्रा बढ़ा देंगे। तो ऐसी स्थिति में इस स्मॉल एन को हम लोग नगण्य मान लेंगे, क्योंकि विलेय के मोल उसमें बहुत कम रह जाएंगे। तो यदि विलयन अत्यंत तनु है तो delta P upon P zero equal to small N upon capital N, क्योंकि विलयन अत्यंत तनु है तो कंडीशन क्या बनेगी, capital N is very very greater than small N. विलयन अत्यंत तनु है तो विलायक के मोल बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, capital N is very very greater than small N, इसलिए इस स्मॉल एन को हम नगण्य मान देंगे। तो फार्मूला रह जाएगा small N upon capital N. Mole बराबर क्या होता है, मोल बराबर होता है ग्राम बटे अणुभार। मोल बराबर घटक का द्रव्यमान यानी ग्राम बटे घटक का अणुभार यानी मोलर मास, ग्राम बटे अणुभार, ग्राम बटे अणुभार यानी gram given mass upon molar mass, द्रव्यमान बटे अणुभार। तो मैं मोल का मान रख दूंगा ग्राम बटे अणुभार, तो सूत्र बन जाएगा delta P upon P zero equal to small W, gram small W से लिख दिया विलेय के, अणुभार स्मॉल एम से लिख दिया, ग्राम बटे अणुभार। और विलायक के ग्राम हमने कैपिटल डब्ल्यू से लिख दिए और अणुभार कैपिटल एम से लिख दिया, ग्राम बटे अणुभार। आपकी बुक में इसको डब्ल्यू ए, इसको एम ए, इसको डब्ल्यू बी, इसको एम बी लिखा है, वो अपने मानना है, आप अपनी इच्छा से मान सकते हो। ग्राम बटे अणुभार स्मॉल डब्ल्यू लिख सकते हो, विलेय के ग्राम स्मॉल डब्ल्यू, विलेय का अणुभार स्मॉल एम। तो ग्राम बटे अणुभार small W upon small M, capital W upon capital M, तो delta P upon P zero equal to capital M ऊपर चला जाएगा, स्मॉल डब्ल्यू कैपिटल एम बटे स्मॉल एम कैपिटल डब्ल्यू, ये आपका फार्मूला आ गया। इस तरह से आप लोग डेरिवेशन जो है बहुत इजी तरीके से सोल्व कर सकते हैं। आपकी बुक में W A M B M A W B लिखा हुआ है, वो मानना आपने है तो आप यहाँ स्मॉल और कैपिटल मान लें तो थोड़ा इजी हो जाएगा आपको, ए बी का झंझट जो है वो नहीं रहेगा। क्लियर? तो ये हमारे पास वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन आ गया। डेल्टा पी को हम P zero minus P S भी लिख सकते हैं। डेल्टा पी वाष्प दाब अवनमन है, P zero minus P S है, तो यहाँ P zero minus P S भी लिख सकते हैं, जो आपकी बुक में लिखा है। पी जीरो पी आपकी बुक में P naught B, P naught B minus P naught A, विलायक को ए माना हुआ है और विलेय को बी माना हुआ है, तो यहाँ W B M A M B W A है। यहाँ P naught A, P naught A विलायक को ए माना हुआ है, माइनस पी विलयन के वाष्प दाब को उसने पी माना है, अपने पी जीरो शुद्ध विलायक का वाष्प दाब और पी एस विलयन का वाष्प दाब माना है, इतना ही फर्क है, वो सिर्फ मानने में फर्क है, बाकी डेरिवेशन का आंसर हमारा सेम है। अब इसमें एक टॉपिक और लिखा हुआ है अणुसंख्य गुणधर्म के साथ, अणुसंख्य गुणधर्म व अणुभार की गणना, यानी वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन व इसकी सहायता से विलेय के अणुभार की गणना।
विलेय के अणुभार की गणना और करनी है अपने को, विलेय के अणुभार की गणना और करनी है। तो विलेय का अणुभार कौन सा है? ये विलेय का ग्राम है, ये विलेय का अणुभार यानी स्मॉल एम है। विलेय का अणुभार जो है वो स्मॉल एम, ये वाला, ये विलेय का अणुभार है। इसका सूत्र हमारे को और निकालना है, तो इसका सूत्र निकाल सकते हैं हम। क्या बनेगा? स्मॉल एम बराबर ये पी जीरो ऊपर आ जाएगा, डेल्टा पी डिवाइड में आ जाएगा, P zero upon delta P. Delta P क्या है? P zero minus P S. आप P zero minus P S भी लिख सकते हैं, नहीं तो सीधा डेल्टा पी भी लिख सकते हैं। तो ये पी जीरो ऊपर चला गया, डेल्टा पी डिवाइड में आ गया, तो P zero W M upon capital W, ये पी जीरो ऊपर चला गया, डेल्टा पी डिवाइड में आ गया, एम का फार्मूला बन गया। तो इस प्रकार हम लोग विलेय का अणुभार भी ज्ञात कर सकते हैं। तो पी जीरो अपॉन में P zero minus P S, delta P क्या है? P zero minus P S है, तो डेल्टा पी लिख दे चाहे P zero minus P S लिख दे, तो ये एम का फार्मूला आ जाएगा, पी जीरो ऊपर चला जाएगा, डेल्टा पी नीचे आ जाएगा। इस तरह हम इस सूत्र की सहायता से विलेय का अणुभार भी ज्ञात कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन और विलेय के अणुभार की गणना की डेरिवेशन डिस्कस की। एक बार रिपीट कर लें, वाष्पदाब अवनमन क्या होता है? P zero minus P S. P S का मान आपने राउल के नियम से, राउले के नियम से लिखना है। पी एस क्या होता है? पी जीरो एक्स विलायक, तो पी एस का मान रख दिया पी जीरो एक्स विलायक। कॉमन क्या आ गया? पी जीरो बचा वन माइनस एक्स विलायक, वन माइनस एक्स विलायक किसके बराबर होता है? एक्स विलेय के। तो delta P upon P zero equal to X विलेय। एक्स विलेय क्या होता है? घटक के मोल बटे कुल मोल, यानी विलेय के मोल बटे कुल मोल। विलेय के मोल माने मैंने स्मॉल एन और कुल मोल हो गए small N plus capital N. अब विलयन मान लिया अत्यंत तनु, अत्यंत तनु है तो उसमें विलेय के मोल कम रहेंगे, तो विलेय के मोल यानी स्मॉल एन को नगण्य कर देंगे, तो फार्मूला बन गया small N upon capital N. और मोल क्या होता है? ग्राम बटे अनुभार, ग्राम बटे अनुभार। विलेय को स्मॉल लेटर से और विलायक को कैपिटल लेटर से लिखा जा रहा है, बस इतना ही फर्क है, आपका आंसर आ जाएगा। कुछ भी नहीं है, बस पी एस का मान रखना है, वन माइनस एक्स विलायक एक्स विलेय हो जाएगा। एक्स विलेय क्या होता है? विलेय के मोल बटे कुल मोल हो जाएगा। फिर विलयन अत्यंत तनु कर दोगे, स्मॉल एन नगण्य हो जाएगा। स्मॉल एन को नगण्य लेते ही small N upon capital N आ जाएगा। मोल का मान रखोगे ग्राम बटे अनुभार, ग्राम बटे अनुभार, आपका उत्तर आ जाएगा। क्लियर? तो ये था स्टूडेंट्स आपका टॉपिक जो हमने पहला अणुसंख्य गुणधर्म और उसकी डेरिवेशन पढ़ी, वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन। यदि आपको वीडियो समझ आया है, डेरिवेशन क्लियर हुई है, तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि आने वाला अगला वीडियो क्वथनांक उन्नयन, उसकी डेरिवेशन में भी आपकी बुक में थोड़ा टिपिकल मेथड दिया हुआ है, तो उसकी डेरिवेशन भी मैं बिल्कुल ईजी करने वाला हूँ। तो यदि आपको हमारे वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो उन्हें शेयर करना मत भूलिए, उन्हें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और बेल आइकन का बटन भी ऑन कर दीजिए, क्योंकि आने वाला वीडियो आपके नोटिफिकेशन बॉक्स में आपको मिलने वाला है। धन्यवाद।